हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ सब ठीक हैं। ये सिक्स नंबर लिखा हुआ है यहाँ पे। आज हम लोग जो वीडियो बनाने वाले हैं इसमें हम ये डिस्कस करेंगे कि अगर mercury Virgo एसेंडेंट में हो तो क्या रिजल्ट देगा। वीडियो बनाने से पहले आप लोगों को सबको thank you so much, आप लोग मेरा चैनल व्यू कर रहे हैं और आप लोग मेरे चैनल पर कमेंट और लाइक्स भी करते हैं, उसके लिए thank you. और जो नए आए हैं उनको ये बोलूँगा जी कि मैं फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग प्रोवाइड करता हूँ, तो अगर आप उसमें मैं सिर्फ दो सवालों के जवाब देता हूँ। तो अगर आप अपनी फ्री कुंडली चार्ट रीड करवाना चाहते हैं तो अपने दो सवाल, अपना date of birth, time, place और अपना नाम डिस्क्रिप्शन में जो नंबर होगा उस पर फॉरवर्ड कर दीजिए और थर्टी जुलाई से पहले कर दीजिए। अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है, मैं सिलेक्शन प्रोसेस में आपकी कुंडली डाल दूंगा। अगर सिलेक्ट हो जाता है तो आपके दो सवालों के जवाबों का सवालों के सवालों के जवाब मैं प्रोवाइड कर दूंगा। पर्सनल कुंडली अगर आप लोग रीड करवाना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप मुझे डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप पे डिटेल प्रोवाइड कर सकते हैं। पर्सनल कुंडली रीडिंग होगी, वो चार्जेबल होगी और उसमें आपका पर्सनल डिटेल आपको पर्सनली बताया जाएगा। अब बात कर लेते हैं जी कि आज हम क्या वीडियो बनाने वाले हैं। आज जो हम इस वीडियो बनाने वाले हैं ये है वर्गो एसेंडेंट के। वर्गो एसेंडेंट का जो ओनर होता है वो भी mercury ही होता है। लगन लॉर्ड जो होता है वो mercury ही होता है। और mercury अगर फ़र्स्ट हाउस में बैठ जाए तो क्या रिजल्ट देगा। अगर mercury फ़र्स्ट हाउस में बैठा है और यहाँ वर्गो है, सबसे पहला पॉइंट है ये exalted है। exalted होने का रीज़न ये है कि फ़ायदा ये है जी कि ऊंच का हो जाता है तो mercury अपने फुल पावर पे रहता है। अगर कोई भी प्लैनेट कहीं पे भी इस पर कोई ख़राब दृष्टि नहीं देता तो अपना अच्छा रिजल्ट प्रोवाइड करेगा, एक्सट्रीम देगा, फुल रिजल्ट प्रोवाइड करेगा। अगर कंजंक्शन में कोई प्रॉब्लम ना हो तो फुल अच्छा रिजल्ट प्रोवाइड करेगा। तो यहाँ पे mercury जो बैठे हैं वो फर्स्ट लगन के होके बैठे हुए हैं, सिक्स्थ हाउस के ओनर होके बैठे हुए हैं और साइमल्टेनियसली थर्ड हाउस के भी ओनर होके बैठे हुए हैं और इनकी दृष्टि पड़ रही है ट्वेल्थ हाउस पे, मतलब सातवें घर पे पड़ रही है, आपके जो मैरिज, बिजनेस और पार्टनर का जो हाउस है उस घर पे पड़ रही है। तो यहाँ पे थोड़ी सी डिफ़िकल्टी यहाँ पे mercury दे देता है क्योंकि यहाँ पे कम्युनिकेशंस और यहाँ पे जो आपका नेचर है वो बिल्कुल आ, क्या बोलते हैं आ, सही और बिल्कुल बैलेंसिंग नेचर के हो जाते हैं आपका। और वर्गो नेचर के लोग जो होते हैं उनसे मेरा जो इंट्रैक्शन होता है वो मोस्टली बैलेंस्ड बहुत होते हैं, कैलकुलेटिव बहुत होते हैं because of mercury. और अगर mercury ही फ़र्स्ट हाउस में बैठ जाए तो वो एक्सट्रीमली कैलकुलेटिव और बहुत ही ज़्यादा थिंकिंग प्रोसेस में रहते हैं और कम्युनिकेशन में बिल्कुल बैलेंस रहते हैं। इस कारण क्या होता है जी कि सामने वाला जो जुपिटर है या नॉलेज का जो ओनर है उसके साथ इनका रिलेशनशिप कुछ खास अच्छा रह नहीं पाता, उसमें प्रॉब्लम्स आ जाती हैं। तो इसको थोड़ा सा आपको मैनेज करना पड़ेगा। हो सकता है जी कि दूसरे को सुनेंगे तो हो सकता है एक एक ही रास्ते पे जाने के लिए ज़रूरी नहीं होता जो कि एक मेरा मंजिल, रास्ता नहीं मंजिल की बात कर रहा हूँ, अगर एक ही मंजिल जाना है, सबको एक ही मंजिल पहुँचना है, ज़रूरी नहीं है कि एक ही रास्ता हो, हो सकता है अल्टरनेटिव रोड्स हों, तो आप जो रोड पकड़ रहे हैं हो सकता है वो कोई और रोड पकड़ रहे हो, लेकिन मंजिल पे फोकस करिए। कम्युनिकेशन पे हमेशा एक थोड़ा सा लीनियंसी रखिए, बैलेंस करना ज़रूरी है, लेकिन जब आप लाइफ लाइफ पार्टनर या एक कोई सीरियस रिलेशनशिप में जाते हैं तो लीनियंसी और भरोसा करना ज़रूरी हो जाता है। तो mercury अगर सिक्स्थ हाउस में हो, वर्गो एसेंडेंट हो आपका और exalted हो, तो आपको थोड़ा सा अपने पार्टनर के साथ रिलेशनशिप को लॉन्ग टर्म में सोचना पड़ेगा, उनके साथ उनको अंडरस्टैंड करना पड़ेगा, वो आपके लिए अच्छा रहेगा। अब ये रही नेगेटिव पॉइंट, ये नेगेटिव पॉइंट मैंने ख़त्म कर दिया। अब पॉजिटिव पे चले जाते हैं। मैं mercury यहाँ पे जैसे मैंने बोला बैलेंसिंग ऐड करता है, बहुत अच्छा कम्युनिकेशन दे देता है और मार्केट, एजुकेशन और हेल्थ केयर को लेके काफ़ी अच्छा रिलेशन आपका आपको फ़ायदा देगा। अगर आप मार्केट में हैं, बिजनेस में हैं या टीचिंग में हैं या लर्निंग आप किसी को सिखा रहे हैं, आपको सीख रहे हैं किसी चीज़ को, उस चीज़ों में आपको अच्छा रिजल्ट देगा। हेल्थ केयर में आपको अच्छा रिजल्ट देगा। अगर आप हेल्थ केयर में हैं और आप एक डॉक्टर हैं या या आप मेडिसिन लाइन में हैं तो आपको अच्छा रिजल्ट देगा mercury. यहाँ पे आप बैलेंसिंग एक्ट बहुत अच्छा करेंगे। चांसेस ज़्यादा ये है कि आप जॉब करें, जॉब करके आपको आप किसी कंपनी में एक हायर पोस्ट में हो या किसी गवर्नमेंट जॉब में रहेंगे जहाँ कम्युनिकेशन से रिलेटेड काम होगा, तो जॉब आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियरी रहेगा अगर mercury फ़र्स्ट हाउस में बैठे हुए हैं तो। और यहाँ पे बैठा हुआ mercury exalted है, exalted होने के कारण आपको हमेशा हायर पोस्ट मिलेगा, हायर अथॉरिटी से आपका कनेक्शन रहेगा या आप खुद एक हायर अथॉरिटी में होंगे। आपको लर्निंग में ज़्यादा अच्छा बेनिफिशरी रहेगा। आप दूसरों को टीचिंग अगर करना चाहते हैं, सिखाना चाहते हैं, कम्युनिकेशन रहेगा आपका, मीडिया लाइन भी आपके लिए अच्छा रहेगा अगर आप मीडिया में हैं। लेकिन जो बात करें उसमें बैलेंसिंग एक्ट रखिएगा, बैलेंस करके रहिएगा। मार्केट में भी आप अगर आप डील करते हैं तो उसमें भी आप बैलेंस करके चलिएगा तो आपके लिए अच्छा रहेगा। exalted mercury यहाँ पे आपकी पर्सनैलिटी को बहुत इम्प्रूव कर देता है, इंडिविजुअल पर्सनैलिटी बहुत अच्छा हो जाता है। आपको देख के आप बहुत आप बहुत स्टेबल और डिसाइसिव होंगे। हाँ, थोड़ा डिले हो सकता है डिसीजन लेने में, लेकिन डिसाइसिव होंगे। लेकिन कभी भी जो आप हमेशा ये याद रखिएगा कि जो डिसीजन आपने लिए हैं वो उस मोमेंट पे लिए हैं, हो सकता है वक्त और टाइम बदले, तो अगर आपको डिसीजंस कभी कुछ उसमें अल्टर करना पड़े या चेंज करना पड़े तो हिचकिचाइएगा मत, ना ही अपने पे शक करिएगा। वक्त के आगे कोई नहीं जीत पाता है, तो वक्त कभी-कभी अपने हमारे खुद के डिसीजंस को भी कभी-कभी बदलने की कोशिश करता है और हमें लगता है कि शायद हमने गलत डिसीजंस लिए थे। वक्त के हिसाब से कभी-कभी चीज़ें बदल जाती हैं, तो आपके डिसीजंस हो सकते हैं कभी-कभी रॉन्ग हो जाएं, लेकिन वो रॉन्ग नहीं है, वो सिर्फ वक्त का नज़रिया, टाइम की वजह से वो चेंज हुआ है। तो उस पर आप थोड़ा सा अपने आप को स्टेबल रखिएगा, यहाँ पे अपने हेल्थ पे भी थोड़ा स्टेबिलिटी रखिएगा, थिंकिंग ज़्यादा रहेगी तो उसको थोड़ा सा कंट्रोल में रखिएगा, ठीक है। Thank you. ये था मेरा mercury पे रिव्यू। अगर वर्गो एसेंडेंट पर है, exalted mercury बहुत अच्छा है यहाँ पे। Thank you.